नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 11 अप्रैल 2022 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज देखो तीन एडिटोरियल्स हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे आज Sanctions से संबंधित। Sanctions होते क्या हैं, कौन लगाता है, कितना गलत कितना सही है Sanctions लगाना, तो ये पूरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे। दूसरा आर्टिकल Care Economy से संबंधित। तीसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे वर्ल्ड में फिलहाल इमर्ज हो रहे disorder से संबंधित। कोट है आज का गांधी जी का, best way to find yourself. अगर देखो आपको अपने आप को पाना है तो आपको ना अपने आप को लूज कर देना है दूसरों की सर्विस में। जब आप दूसरों की सर्विस में इतना ज़्यादा लग जाओगे तो इसका मतलब आप अपने आप को पालोगे। तो ये कोट आप इस्तेमाल कर सकते हो जब आपको डिप्रेस्ड क्लासेस के उत्थान के बारे में कुछ लिखना हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल Sanctions से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो आप अक्सर ये टर्म सुनते हो, यूएन ने Sanctions लगा दिए या फिर रशिया के ऊपर Sanctions लगा दिए गए हैं। मतलब क्या होता है, मान लीजिए आप इंटरव्यू बोर्ड में बैठे हो और चेयरमैन आपसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं what are the Sanctions और ये क्यों लगाए जाते हैं, या फिर मेंस में ही यूपीएससी Sanctions से संबंधित डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेती है, क्या बताओगे? देखो इस कंसेप्ट को ना हम एक एग्जाम्पल की सहायता से समझने की कोशिश करते हैं, बेहतर ढंग से समझ में आएगा। मान लीजिए एक गांव है टीकमगढ़, एमपी का गांव है टीकमगढ़। यहां पे ना गांव में सामाजिक कुरीतियों को रोकने के लिए ग्राम पंचायत बैठती है। ग्राम पंचायत मतलब 100 लोग बैठते हैं गांव के, और वो जो भी कुरीति है ना, जैसे शराब पीना खराब माना जाता है, तो ग्राम पंचायत में ना सर्वसहमति से यह फैसला लिया जाता है कि अगर कोई पर्सन शराब पीता है तो उसको गांव से बाहर निकाल दिया जाएगा या फिर उसको बाकी लोग कोई सामान नहीं बेचेंगे। इस प्रकार से फैसला ले लिया जाता है टीकमगढ़ गांव की पंचायत के द्वारा कि कोई शराब पीता है या फिर जुआ खेलता पाया जाता है तो फिर उसको कोई सामान नहीं बेचेगा, वो गांव में बिल्कुल अलग थलग हो जाएगा। ग्राम पंचायत ऐसा इसलिए करती है ताकि डर पैदा हो कोई भी पर्सन जुआ ना खेले, शराब ना पिए। ये पहला केस है। अब आप एक दूसरे केस को कंसीडर कीजिए, सेकंड केस। सेकंड में केस में क्या होता है, टीकमगढ़ गांव में मान लीजिए कोई बहुत अमीर और इन्फ्लुएंशियल पर्सन है जिसका नाम है एक्स। अब एक्स क्या करता है, अपनी मनमानी करता है। ग्राम पंचायत तो Sanctions लगाती है, मान लीजिए कोई जुआ खेलता पाया जाता है या फिर ताश खेलता पाया जाता है, लेकिन जो ये अमीर आदमी है ना, चूंकि ये इन्फ्लुएंशियल है, गांव के कुछ दूसरे लोग भी इसको फॉलो करते हैं, तो ये ना अपनी मर्जी से चीजों को इंटरप्रेट करता है और किसी भी पर्सन पर Sanctions लगा देता है, किसी भी पर्सन को बाइकआउट कर देता है। जैसे किसी पर्सन ने ना कोल्ड ड्रिंक पी, लेकिन ये इन्फ्लुएंशियल पर्सन एक्स बोल देगा कि नहीं नहीं, इस ए पर्सन ने कोल्ड ड्रिंक नहीं पी, इस पर्सन ने पिया है, ड्रिंक करी है इसने, तो इसको बाइकआउट कर दिया जाए। तो एक्स पर्सन की मनमानी है। क्यों? कायदे से होना तो ये चाहिए था कि एक्स पर्सन ग्राम पंचायत के पास जाता और ग्राम पंचायत इस केस को कंसिडर करती कि ए ने कोल्ड ड्रिंक पी है या फिर ड्रिंक की है, लेकिन नहीं, चूंकि एक्स पर्सन जो है वो अमीर है, इन्फ्लुएंशियल है, गांव के कुछ दूसरे लोग इसको फॉलो करते हैं, तो फिर अपनी मनमानी करता है, मर्जी चाहे किसी पर ये Sanctions लगा देता है, मतलब बाइकआउट कर देता है, और कोई अगर साफ साफ ड्रिंक भी करता है तो उसे छोड़ देता है ये एक्स पर्सन। अब आप समझ गए होंगे मैं क्या बात कर रहा हूं। ग्राम पंचायत क्या है? ग्राम पंचायत है यूएन। यूएन के पास देखो पावर्स हैं। अगर कोई देश इंटरनेशनल लॉ को फॉलो नहीं करता है ना, तो उस देश को पेनलाइज करने के लिए, उस देश को सही रास्ते पर लाने के लिए यूएन के चार्टर में Sanctions का प्रोविजन है। Sanctions मतलब उस देश को जो इंटरनेशनल लॉ को फॉलो नहीं करता है उसको अलग थलग कर दिया जाता है, रोक लगा दी जाती है कि कोई दूसरा देश उससे ट्रेड नहीं करेगा, हथियार नहीं बेचेगा, इवन कई बार तो फ्लाइट्स के आने जाने पर भी रोक लगा दी जाती है। तो ये तो हुई फर्स्ट केस की बात। और दूसरे केस जो हमने डिस्कस किया, एक्स जो अमीर आदमी अपनी मनमानी करता है, वो कौन है? वो है यूएसए। यूएसए यूनिलेटरल Sanctions लगा देता है। जैसे देखो इस केस में रशिया के ऊपर जो Sanctions लगाए गए हैं ना, वो ग्राम पंचायत ने नहीं लगाए, यानी यूएन ने नहीं लगाए, ये यूएस ने अपने आप से लगा दिए अपने साथी देशों के साथ मिलके रशिया के ऊपर। ऐसा यूएस ने देखो पहली बार नहीं किया है। यूएस ने यूनिलेटरल Sanctions कई सारे देशों के ऊपर लगा रखे हैं, जैसे ईरान के ऊपर लगा रखे हैं, वेनेजुएला के ऊपर लगा रखे हैं। अब कायदे से लगाने यूएन को चाहिए। एक बार ना किसी कैंडिडेट ने तैयारी स्टार्ट की थी तो उसने मुझसे एक इनोसेंट क्वेश्चन पूछा, सर ये यूएस क्यों Sanctions लगाता है, तो रशिया क्यों नहीं लगा देता या फिर इंडिया क्यों नहीं लगा देता? तो देखो उसने अभी अभी तैयारी स्टार्ट की थी। इसका सिंपल आंसर ये है, यूएस के पास पावर है। वर्ल्ड का ज्यादातर ट्रेड जो होता है वो डॉलर में होता है, तो यूएस Sanctions लगाएगा तो उसकी वैल्यू है ना, फर्क पड़ता है उससे। अब वही एग्जाम्पल लीजिए गांव का। अब गांव में देखो अमीर आदमी का ना पास बहुत पैसा है, बहुत से लोगों के साथ उसकी डीलिंग्स हैं, तो वो किसी पर्सन को बाइकआउट करेगा तो उसकी वैल्यू है, उसकी लोग मानते हैं। अब कोई गरीब पर्सन है जिसकी छोटी सी दुकान है, बिल्कुल छोटी सी है, वो बोलेगा मैं भी उस अमीर आदमी के ऊपर Sanctions लगाता हूं, तो उसकी बात कौन सुनेगा? सुनेगा भी नहीं, और वो Sanctions लगा देगा। मान लीजिए वो अमीर आदमी को सामान बेचने से मना भी कर दे तो कितनी दुकानें और होंगी, तो गरीब आदमी जो Sanctions लगाएगा उसके Sanctions का कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। तो ये आंसर है उस कैंडिडेट के क्वेश्चन का कि इंडिया या फिर कोई दूसरा देश, पाकिस्तान क्यों नहीं <laughs> Sanctions लगा देता? पाकिस्तान Sanctions लगा दे, वैल्यू ही नहीं है ना उसकी, उसके हाथ में कुछ है ही नहीं, लीवरेज ही नहीं है।
तो यूएस देखो इस प्रकार के Sanctions लगाता है, जैसे पूरी तरह से ट्रेड बंद कर दिया जाए, रशिया के साथ पूरी तरह से अब ट्रेड बंद कर दिया गया है, ट्रैवल बंद कर दिया गया है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस पर रोक लग गई है रशिया के साथ, इवन रशिया की जो फाइनेंशियल एसेट्स थी यूएस में उनको फ्रीज कर दिया गया है, इंपोर्ट पर रोक लगा दी गई है। ये सब Sanctions के एग्जाम्पल हैं। अब इसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन ये आ जाता है कि यूएन के चार्टर में कौन से आर्टिकल्स हैं जो Sanctions की वकालत करते हैं। देखो आर्टिकल 39 है यूएन के चार्टर में जो बोलता है अगर पीस को खतरा है या फिर पीस का ब्रीच होता है, यानी पीस भंग होती है या फिर कोई देश एग्रेशन शो करता है, तो फिर आर्टिकल 41 के तहत डिसीजन लिया जा सकता है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा। लेकिन आर्म्ड फोर्सेस का यूज नहीं करना है। जो भी डिसीजन लिया जाता है यूएनएससी के द्वारा उस देश को सबक सिखाने के लिए आर्म्ड फोर्सेस का यूज नहीं करना है। यहां पे देखो measures not involving the use of armed forces, armed forces के यूज के अलावा बाकी क्या स्टेप्स लिए जा सकते हैं उस देश को सबक सिखाने के लिए जिसने पीस को भंग किया है, वो सब दिया हुआ है आर्टिकल 41 के तहत। उस समय देखो इतनी चीजें डेवलप नहीं थी, rail, sea, air, postal, telegraphic, radio, इन सब का बहुत वैल्यू था उस समय जब यूएन चार्टर बना था। तो बोला गया है कि ये सब चीजें जो हैं वो डिस्कनेक्ट की जा सकती हैं उस देश के साथ जिसने पीस को भंग किया है। इसके बाद देखो 1966 में यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल ने 30 तरह के जो Sanctions है ना उनको क्लासीफाई किया, जैसे हथियारों के परचेज पर रोक, ये एक तरह का Sanction है। ट्रैवल बैन, ये दूसरी तरह का Sanction है। जैसे रशिया में कुछ इन्फ्लुएंशियल जो लोग हैं मिनिस्टर वगैरह, उनके वेस्टर्न कंट्रीज में ट्रैवल पर रोक लग गई है। वेस्टर्न कंट्रीज खास करके यूएस, कनाडा, इन देशों ने रोक लगा दिया है। जैसे रशिया के जो आर्मी चीफ हैं वो नहीं ट्रैवल कर सकते। लिस्ट आप देख सकते हो, जरूरी नहीं है, आप एसेंस समझिए। इसके अलावा यूएन ने देखो 14 यूएन सपोर्टेड प्रोग्राम ऑफ Sanctions भी इस्टाब्लिश किए हैं। हर एक यूएन सपोर्टेड जो Sanction प्रोग्राम है ना उसको एडमिनिस्टर किया जाता है एक Sanctions कमेटी के द्वारा, और उस कमेटी के चेयरमैन होते हैं सिक्योरिटी काउंसिल में नॉन परमानेंट मेंबर। बस आप एसेंस समझ लीजिए, इतना डीप में आपको जाने की आवश्यकता नहीं है कि यूएन में क्या प्रोविजन है Sanctions का। तो हमने समझा यूएन में कौन से आर्टिकल्स में Sanctions की बात कही गई है, अलग अलग तरह के Sanctions डिफाइन किए गए हैं, 14 यूएन सपोर्टेड प्रोग्राम्स हैं और हर एक प्रोग्राम को एडमिनिस्टर किया जाता है Sanction कमेटी के द्वारा और उस कमेटी को चेयर किया जाता है सिक्योरिटी काउंसिल में नॉन परमानेंट मेंबर के द्वारा।
इसके बाद आपके मन में एक क्वेश्चन ये आया होगा, अगर रशिया ने वास्तव में पीस को भंग किया है तो यूएन ही लगा देना फिर Sanctions. इसका आंसर देखो ये है, यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में तो आपको पता है ना रशिया के पास तो वीटो पावर है, तो सिक्योरिटी काउंसिल कैसे Sanctions लगा सकती है रशिया के अगेंस्ट? जब भी Sanctions लगाने की कोशिश की जाएगी रशिया अपनी वीटो पावर का यूज कर लेगा। इसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन ये उठता है, क्या यूएसए ने जो किया है, यूनिलेटरल Sanctions लगाए हैं, क्या वो पूरी तरह से इलीगल हैं? पूरी तरह से तो नहीं, क्योंकि देखो जो इंटरनेशनल ट्रेड एग्रीमेंट्स है ना, जैसे डब्ल्यूटीओ है या फिर दूसरी इन्वेस्टमेंट ट्रीटीज हैं, इनमें ना सेल्फ डिफेंस के नाम पर या फिर यूं कहें सिक्योरिटी के नाम पर किसी देश के साथ ट्रेड बंद करने की छूट दी गई है। अब यूएसए बोल सकता है डब्ल्यूटीओ में कि देखो हमने तो सिक्योरिटी के नाम पर Sanctions लगाए हैं, यानी ट्रेड करना बंद किया है रशिया के साथ। अब कुछ एक्सपर्ट्स इसे ये भी बोलते हैं ये तो सेल्फ जजिंग एक्शन है, मतलब यूएस अपने एक्शन को खुद ही जज कर रहा है कि हाँ हमने सिक्योरिटी की जो एक्सेप्शन दे रखी है डब्ल्यूटीओ की ट्रीटी में, तो उसका यूज किया है रशिया के साथ ट्रेड बंद करने के लिए। अब लास्ट में एक क्वेश्चन ये आता है, क्या रशिया जो है वो किसी कोर्ट में जा सकता है यूएसए के द्वारा जो Sanctions लगाए हैं रशिया के ऊपर? देखो वैसे तो अब यूक्रेन वार के इशू पर तो ना पूरा वर्ल्ड ही डिवाइडेड है, और ज़्यादातर ये जो इंस्टीट्यूशंस है ना जैसे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ये तो आपको पता है वेस्ट डोमिनेटेड है, तो रशिया शायद नहीं जाएगा। लेकिन पास्ट में ना ऐसे एग्जाम्पल्स जरूर देखने को मिले हैं, जैसे निकरगुआ केस है, इनके ऊपर यूएसए ने Sanctions लगा दिए थे मई 1985 में। तो निकारागुआ जो है ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के पास चले गए। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने यूएस को क्रिटिसाइज किया कि आपने जो ये Sanctions लगाए हैं निकारागुआ के ऊपर ये गलत हैं। इवन यूके ने भी Sanctions लगा दिए थे ईरान के ऊपर, तो ईरानियन जो बैंक है वो चला गया था कोर्ट में, इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल में। तो इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल ने यूके को कहा कि आपने जो Sanctions लगाए हैं वो गलत हैं। ईरानियन बैंक ने 1.3 बिलियन यूरो क्लेम किए थे एज ए डैमेज यूके के Sanctions के अगेंस्ट में। तो रशिया जा तो सकता है, लेकिन रशिया जाएगा नहीं, क्योंकि ये जो केसेस थे ना ये इतने पोलराइज नहीं थे, लेकिन यूक्रेन वार का जो इशू है ना वो वेस्ट में अब बहुत ज़्यादा पोलराइज हो चुका है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। अब चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो देखो Care Economy से संबंधित है। आप GS paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। सबसे पहले देखो आप ये बताइए केयर वर्क या फिर Care Economy का क्या मतलब है। देखो केयर वर्क में डायरेक्ट एक्टिविटीज आती हैं, जैसे बच्चे को पालना, बच्चे को दूध पिलाना, कोई पार्टनर या फिर फैमिली मेंबर बीमार है उसका ध्यान रखना, ये सब डायरेक्ट एक्टिविटीज के एग्जाम्पल हैं केयर वर्क के अंदर।
आप इस प्रकार से समझ सकते हो। ये है केयर वर्क, ये है केयर वर्क के अंदर डायरेक्ट एक्टिविटीज जो हमने डिस्कस की, बच्चे को पालना, खाना खिलाना, अपने फैमिली मेंबर का ध्यान रखना, और ये है indirect care activities. Indirect care activities जैसे कुकिंग, क्लीनिंग, खाना नहीं बनाओगे तो बाकी लोग खाना खाएंगे कैसे, तो ये इनडायरेक्ट केयर एक्टिविटी है। अब देखो केयर एक्टिविटी ना पेड भी हो सकती है और नॉन पेड भी हो सकती है। नॉन पेड मतलब अनपेड। अनपेड केयर एक्टिविटी जैसे देखो भगवान का सबसे बड़ा गिफ्ट है मदर है। मदर किस प्रकार से फैमिली का ध्यान रखती है ये अमूल्य है, इसकी कोई तुलना ही नहीं की जा सकती। बट देखो इकोनॉमी के हिसाब से देखें ना, ये अनपेड जॉब है, पैसा तो नहीं मिलता ना इकोनॉमी के हिसाब से देखें तो। और पेड केयर वर्क जैसे देखो डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, ये क्या है, ये एग्जाम्पल है पेड केयर वर्क का। तो बेसिक्स को डिस्कस करने के बाद इस आर्टिकल में ना अब केयर वर्क से संबंधित कुछ कंसर्न्स डिस्कस किए जाते हैं। जैसे देखो मैटरनिटी लीव है। मैटरनिटी लीव जो है यूनिवर्सल ह्यूमन और लेबर राइट है। अब इंडिया में तो अच्छी चीज है, 26 वीक्स की मैटरनिटी लीव्स मिलती हैं महिलाओं को। 2016-17 में ये एक्ट आया था ना, उसके बाद से। बट आप सोच के देखिए कितने कम मदर्स को ये लीव मिलती है, क्योंकि देखो ये एक्ट लागू है फॉर्मल वर्कर्स के लिए, और हमारे देश में आपको पता है बहुत ही कम वर्कर्स फॉर्मल सेक्टर में काम करते हैं। तो 89% जो वुमेन वर्कर्स हैं ना, उनको तो इस एक्ट का लाभ नहीं मिल पा रहा है। और पैटर्निटी लीव यानी फादर को जो लीव मिलती है वो तो हमारे देश में अभी एप्लीकेबल नहीं है, फादर्स को लीव नहीं मिलती है बच्चे के जन्म के बाद। लेकिन यहां पर क्वेश्चन रेज हो जाता है कि बच्चे का ध्यान रखना क्या सिर्फ मदर की जिम्मेदारी है? नहीं, फादर की भी जिम्मेदारी है। तो पैटर्निटी लीव का भी प्रोविजन होना चाहिए। मैटरनिटी लीव और पैटर्निटी लीव का प्रोविजन अगर अच्छे से होता है ना, तो फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी और वर्क के बीच में अच्छे ढंग से बैलेंस इस्टेब्लिश किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट कंसर्न है access to quality and affordable care services. Care services की अफोर्डेबिलिटी और क्वालिटी का इशू है। जैसे देखो चाइल्ड केयर है, चाइल्ड केयर आज के समय में काफ़ी महंगा है, हर कोई चाइल्ड केयर अफोर्ड नहीं कर पाता। मान लीजिए मिडिल क्लास के लोग हैं, मदर भी काम करती हैं, अगर वो चाहते हैं कि हमारे बच्चे का ध्यान कोई और रखे, अच्छे से रखे, तो उनके लिए ये इंश्योर करना बहुत मुश्किल वाली बात है आज के समय में। Elderly care, care for the people with disability, ये सब इंश्योर करना आज के समय में ना सिर्फ इंडिया में बल्कि पूरे वर्ल्ड में चैलेंज है। देखो हमारे देश में तो इतिहास रहा है, सरकार ने प्रोविजंस किए हैं विभिन्न एक्ट्स में, जैसे फैक्ट्रीज और इस्टेब्लिशमेंट्स में क्रेचेज होने चाहिए बच्चों के लिए जहां पे बच्चों की देखभाल की जा सके। लेकिन आपको भी पता है एक्ट का अच्छे से इंप्लीमेंटेशन नहीं होता और इसके साथ साथ अगर क्रेचेज इस्टाब्लिश भी होते हैं तो वहां पे व्यवस्था काफ़ी खराब होती है। नेक्स्ट कंसर्न है केयर वर्कर्स के लिए अच्छी वर्किंग कंडीशंस का ना होना। एग्जाम्पल के तौर पर देखो, आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं, बहुत अच्छा काम करती हैं, लेकिन आपको नहीं लगता उन्हें ज़्यादा रिकॉग्निशन नहीं मिलता है? काम उनका काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा देखो, जैसे अलग अलग क्षेत्रों में ना यूनियन देखने को मिलती है, ट्रांसपोर्ट वर्कर्स की अलग से यूनियन है, कोल वर्कर्स की यूनियन है, सरकारी कर्मचारियों की यूनियन है। एज सच ना केयर वर्कर की कोई ठीक से रिप्रेजेंटेशन या फिर यूनियन नहीं देखने को मिलती, इस वजह से वो कलेक्टिवली बार्गेन नहीं कर पाती। अब बहुत सारे क्षेत्रों में ना जहां अच्छी यूनियन होती है ना, वो लोग सरकार से अच्छे से बार्गेन कर पाते हैं। जैसे किसान हैं, किसानों ने, किसान एकजुट हुए, उन्होंने बिल सरकार से वापस करवा दिए। बिल सही थे गलत थे उस इशू पर नहीं जा रहे हैं, लेकिन कलेक्टिव पावर की बात कर रहे हैं, किस प्रकार से किसानों की एकजुटता ने सरकार को मजबूर कर दिया। उसी प्रकार से अगर केयर वर्कर्स एकजुट हो जाए ना तो सरकार से बातें मनवा सकते हैं। फिर बोला जाता है कुछ अच्छे काम तो किए हैं सरकार ने, जैसे sexual harassment of women at work place prevention prohibition and redressal act 2013 आया, मिनिमम वेजेस में रिवीजन हुए, लेकिन ये प्रयास जो हैं वो नाकाफ़ी हैं। तो लास्ट में ना राइटर सजेशंस देते हैं। राइटर बोलते हैं सरकार को ना Care Economy में इन्वेस्ट करना चाहिए, जैसे हेल्थ में, एजुकेशन में। अगर सरकार Care Economy में इन्वेस्ट करेगी ना, इसके बहुत सारे फायदे होंगे। सबसे बड़ा फायदा तो ये होगा कि लोगों को जॉब्स मिलेंगी और ज़्यादा जॉब्स मिलेंगी महिलाओं को, यानी महिलाओं का जो लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन है वो इंक्रीज होगा। तो इससे एसडीजी गोल नंबर एट जो है ना वो भी अचीव करने की दिशा में देश आगे बढ़ेगा। राइटर इसके बाद आईएलओ का जिक्र करते हैं, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। ये देखो तीन पक्षीय यूएन एजेंसी है, इसमें गवर्नमेंट, एम्प्लॉयर और वर्कर तीनों का अलायंस देखने को मिलता है। एक सौ सतासी मेंबर स्टेट है। इन्होंने ना एक रिपोर्ट रिलीज की थी, care at work, investing in care leaves and services for a more gender equal world of the work. तो इसमें इन्होंने इस बात पे फोकस किया था कि सरकार ना सिर्फ Care Economy में इन्वेस्ट करे बल्कि जो बर्डन है ना केयर वर्कर्स का वो भी कम करे। बर्डन कैसे कम कर सकते हैं? जैसे वर्किंग आवर्स निश्चित करके, वेजेस निश्चित करके, उनको क्या क्या फैसिलिटीज मिलेंगी ये आप इसका प्रोविजन कर दो, तो इससे क्या होगा, केयर वर्कर्स का बर्डन कम हो जाएगा।
इंडिया तो देखो आज के समय में ना जीडीपी का एक परसेंट से भी कम इन्वेस्ट करता है Care Economy में। तो आईएलओ ने ना एक फाइव आर फ्रेमवर्क प्रपोज किया है केयर वर्कर्स के उत्थान के लिए। सबसे पहला रिकॉग्निशन, उनको रिकॉग्नाइज करो। रिडक्शन मतलब उनके ऊपर बर्डन कम करो। Redistribution of unpaid care work, जैसे महिलाएं सारा के, पेड केयर वर्क, ये केयर वर्क करती हैं, जैसे मदर्स करती हैं तो फादर्स को भी करना चाहिए। तो ये क्या है? ये है redistribution of unpaid care work. तीसरे नंबर पे प्रमोट्स रिवार्डिंग केयर वर्कर्स, जो केयर वर्कर्स अच्छा काम करते हैं ना उस उनको रिवार्ड दो और डिसेंट वर्क से, समझ रहे हो? मतलब जो केयर वर्कर्स अच्छा काम कर रहे हैं उन्हें और ज्यादा डिसेंट वर्क प्रोवाइड करो। नेक्स्ट है representation in social dialogue and collective bargaining. ये वही बात जो मैंने बोला कि ट्रेड यूनियन बननी चाहिए इनकी भी, तो ये कलेक्टिव बार्गेनिंग कर सकेंगे। तो ये पांच आर फ्रेमवर्क हैं जो प्रपोज किए गए हैं आईएलओ के द्वारा केयर वर्कर्स के उत्थान के लिए और Care Economy को और ज्यादा स्ट्रोंग बनाने के लिए। अब चलते हैं आगे। देखो अगला हमारा जो आर्टिकल है ना वो डिसऑर्डर्ड वर्ल्ड में इंडिया के रोल से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। शुरुआत में राइटर बोलते हैं, देखो आज ना वर्ल्ड काफी डिसऑर्डर लग रहा है। डिसऑर्डर्ड जैसे कि वर्ल्ड गवर्नेंस में ना, ग्लोबल गवर्नेंस में ना डेमोक्रेसी को फॉलो नहीं किया जा रहा है। देखो सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद ये सारे इंस्टीट्यूशंस बने थे, जैसे आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक, इनमें यूएस का बोलबाला है। यूएस और यूएस के अलाई कंट्रीज अपनी मनमर्जी करते हैं इन संस्थाओं में, इवन डब्ल्यूटीओ में भी। और जबकि यूएन में पांच सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर्स हैं, उनकी चलती है जो परमानेंट मेंबर्स हैं। तो आपने देखा कोविड नाइन्टीन के दौरान किस प्रकार से ये इंस्टीट्यूशंस फेल हो गए, जहां एक तरफ डेवलप कंट्रीज में वैक्सीन ज़्यादा थी, यूज भी नहीं हो रही थी, दूसरी तरफ गरीब देशों में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको अभी एक डोज भी नहीं लगी है। यूएन किस प्रकार से फेल हो गया यूक्रेन वार के इशू पर, वो भी आपने देखा। फर्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था कि इस प्रकार से यूएस ने यूनिलेटरल Sanctions लगा दिए रशिया के ऊपर। तो ये सब एग्जाम्पल्स हैं जो शो करते हैं ना आज के समय में ग्लोबल गवर्नेंस जो है ना काफी अनडेमोक्रेटिक है, जिसकी लाठी उसी की भैंस वाली सिचुएशन है। देखो यूएसएसआर और यूएसए के बीच में फाइट थी, आपको पता है, कोल्ड वार चल रहा था। लेकिन जैसे ही यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ ना, रशिया को बड़े बड़े वादे किए गए थे, जैसे हम आपको डिग्निटी के साथ ट्रीट करेंगे, आपके साथ ट्रेड इंक्रीज करेंगे, नाटो का एक्सपेंशन नहीं करेंगे, और कुछ स्टेप्स भी लिए गए, जैसे जी सेवन जो एक ऑर्गेनाइजेशन बनी थी ना, नॉन कम्युनिस्ट कंट्रीज आपस में कोऑपरेट कर सकें इसके लिए, इस जी सेवन ऑर्गेनाइजेशन में ना रशिया को भी शामिल कर लिया गया, जी एट बन गया ये।
लेकिन 2014 में जब रशिया ने क्रीमिया के ऊपर अटैक किया ना, क्रीमिया को हड़प लिया, उसके बाद जी एट से फिर से रशिया को निकाल दिया गया और ये ऑर्गेनाइजेशन बन गई जी सेवन। जी ट्वेंटी की बात कर लीजिए, जी ट्वेंटी बना था उन्नीस सौ निन्यानवे के आसपास। तो ये जो अपने एशियन टाइगर्स है ना, जैसे सिंगापुर, साउथ कोरिया, यहां पर इकोनॉमिक क्राइसिस आए थे। तो यहां पर इकोनॉमिक क्राइसिस आने के बाद जी ट्वेंटी ऑर्गेनाइजेशन बनी थी और अब कहा जा रहा है जी ट्वेंटी से भी रशिया को निकाल दिया जाएगा, यानी वेस्ट अपनी मनमानी कर रहा है। अब इंडिया का रोल कहां आता है? अब देखो, इंडिया के पास जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंटशिप होगी 2022 के लास्ट में। तो अब देखना यह होगा कैसे इंडिया इस सिचुएशन में रिएक्ट करता है। देखो यहां पे ना दो तीन चीजें हैं। राइटर मेनली यूएस को क्रिटिसाइज करते हैं, यूएस और यूएस के अलाई कंट्रीज को। पहली चीज, आप ना जो Sanctions लगा देते हो ना, इसका असर नहीं होता है। जैसे रशिया की बात कीजिए, रशिया के ऊपर Sanctions लगा दिए यूएस और यूएस के अलाई कंट्रीज ने मिलके। ये सोचा यूएस ने कि रशिया को पिनलाइज किया जाए कि उन्होंने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया है। बट देखो, ये सोचना चाहिए यूएस को कि बल्कि पुतिन की जो लोकप्रियता है ना, वो बढ़ गई है यूक्रेन वार के बाद। अब रीजन कुछ भी हो, लेकिन ये साफ है, Sanctions का असर किस पे हो रहा है? रशिया के बेचारे लोगों पर हो रहा है, जिन्होंने तो युद्ध छेड़ने की घोषणा की नहीं। अब लोग तो देखो हमेशा इनोसेंट होते हैं, लोग तो हमेशा प्रोपगेंडा का शिकार हो जाते हैं, चाहे वो किसी भी साइड का हो। सिंपथी, नेशनलिज्म, ये सब चीजें ना बिकती हैं। आप लोग सारे समझदार हो, सिंपथी के नाम पे ना पूरे वर्ल्ड में किसको भी बेवकूफ बना दो। तभी तो आपने देखा होगा रियलिटी शो वाले इस प्रकार से शो करते हैं किसी भी एक्टर को, या फिर कि पहले ये गरीब था, इसने इतना संघर्ष किया। बहुत बार आपने देखा होगा ये स्टोरीज झूठी होती है। क्यों? क्योंकि ना पब्लिक सिंपथी में आती है। सिंपथी वाला कोई वीडियो हो उस पर ज़्यादा व्यू आते हैं, या तो बहुत नेगेटिव वाले वीडियो चलते हैं, जो एक्सट्रीम नेगेटिविटी हो जिसमें नफरत फैला रखी हो, वो वीडियो लोग पसंद करते हैं, या फिर सिंपथी वाले वीडियो पसंद करते हैं। और जो भी डिक्टेटर होता है ना, वो इन्हीं चीजों का यूज करता है। अब जैसे पुतिन है, पुतिन क्या यूज कर रहे हैं? रशिया के जो प्रिजनर ऑफ वार है ना, मतलब यूक्रेन ने जो सैनिक पकड़ लिए रशिया के, उनको किस प्रकार से यूक्रेन के सैनिकों के द्वारा मारा जा रहा है, ये ऐसी ऐसी वीडियो रशिया में काफी सर्कुलेट हैं। अब रशिया के लोग ये चीजें देखेंगे तो उनका तो खून खोलेगा ना कि हमारे देश के सैनिकों को कैसे मारा जा रहा है। उनको नहीं पता कि रशिया के लोगों ने क्या किया है, रशिया की आर्मी ने क्या क्या किया है, वो उनको नहीं पता, लेकिन उनके सैनिकों को मारा जा रहा है तो उनकी सिंपथी बहुत ज्यादा हो जाएगी रशिया की आर्मी के साथ में। और एक्सट्रीम नेगेटिविटी कैसे चलती है मैं आपको बताता हूं। हिटलर ने किस प्रकार से नफरत फैलाई जूस के अगेंस्ट, ये एग्जाम्पल है कि लोग जो है ना सिंपथी, एक्सट्रीम नेगेटिविटी, इन सब चीजों को पसंद करते हैं।
लोग मतलब आप लोग नहीं, मतलब आप लोग तो देखो हाईली रैशनल हो, आप लॉजिक का इस्तेमाल करते हो, वो लोग जो लॉजिक रैशनैलिटी इनका इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो पॉइंट पे आते हैं। अब यूएस ने ना रशिया के ऊपर Sanctions लगा दिए, उसका खामियाजा किसको भुगतना पड़ेगा? उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा बेचारे रशिया के लोगों को। और क्या रशिया रास्ते पर आ जाएगा Sanctions के बाद? बिल्कुल भी नहीं आएगा। आप कैसे इतने बड़े देश को आइसोलेट कर सकते हो जिसके पास में यूएस के बाद दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा न्यूक्लियर वेपन्स हैं? कैसे आप रशिया को आइसोलेट कर सकते हो? जितना ज्यादा आप आइसोलेट करोगे ना, उतने ही आपके स्टेप्स ज्यादा बैकफायर करेंगे। नॉर्थ कोरिया एक ऐसा देश है जिसके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, और वो मतलब पता नहीं ये लाइन बोलनी चाहिए कि नहीं बोलनी चाहिए, मतलब समझने के लिए है, मुझे अभी सोच नहीं पा रहा हूं मैं बोलनी चाहिए कि नहीं बोलनी चाहिए। नॉर्थ कोरिया ना अभी वेस्ट के लिए ना वैसी हड्डी की तरह, जैसे कुत्ते में कभी हड्डी नहीं फंस जाती ना, वो ना तो निगल सकता है ना ही उगल सकता है। तो नॉर्थ कोरिया के साथ ना वेस्ट का ऐसा ही सीन है, मतलब ना तो वो नॉर्थ कोरिया को पिनलाइज कर सकते हैं और ज़्यादा, उनको लगता है कि यार ये कहीं और ज़्यादा इसको पिनलाइज किया जाएगा तो ये और मिसाइल टेस्ट करेगा, वर्ल्ड के लिए और खतरा है। और ना ही उसके साथ रिलेशंस ओपन किए जा रहे हैं वेस्ट के द्वारा कि रिलेशन ओपन कर दिए तो इनके पास न्यूक्लियर वेपन है उसका क्या होगा। तो मतलब फंस गया वेस्ट नॉर्थ कोरिया से डील करते करते। और नॉर्थ कोरिया तो देखो एक ऐसा देश है, मतलब छोटा सा देश है, रशिया के मुकाबले में तो कम, काफी कम पावरफुल है। तो नॉर्थ कोरिया से अच्छे से डील नहीं कर सका वेस्ट, कैसे रशिया को आइसोलेट करके रशिया से डील कर पाएगा, ये देखने वाली बात है। फिर एक पॉइंट ये देते हैं राइटर कि वेस्ट ना डेमोक्रेसी लाने की कोशिश करता है, लेकिन डेमोक्रेसी ना अपने आप से आए ना तो बेहतर है। अब ट्रंप ने एक बार स्टेटमेंट दी कि रशिया में डेमोक्रेसी आए तो सब कुछ ठीक हो जाए, बट देखो जैसे इराक में डेमोक्रेसी लाने की कोशिश की यूएस ने, क्या हुआ? अटर फेलियर, देश में सिविल वार स्टार्ट हो गया, देश और ज्यादा डिवाइडेड हो गया। तो पॉइंट ये है, बाहर से आप डेमोक्रेसी नहीं इंपोज कर सकते किसी देश में, डेमोक्रेसी आएगी तो वो अपने आप से आएगी। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया वर्ल्ड में disorder से संबंधित। हमारी आज की इस Discussion में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.